india post payment bank ने एक नया एप्लीकेशन लॉन्च किया है जिनका नाम है Dakpay. जैसा कि आप लोग सभी जानते थे, india post payment bank के मोबाइल बैंकिंग के एप्लीकेशन में यूपीआई का सुविधा सभी को मिल चुका है। अब इसमें ऐसे बात आती है, अगर जो भी व्यक्ति का india post payment bank में अकाउंट है वही आप जो है यूपीआई का सुविधा ले सकते हैं जिनका अकाउंट है। तो ऐसे में एक एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है गूगल पे की तरह Dakpay, जैसा कि आप लोग नाम से ही जानते हैं, dak pay, Google पे, फ़ोन पे। उसी तरीके से आपका अगर कोई भी बैंक है यहाँ पे, जैसे कि H D F C state bank हो गया, कोई भी अगर बैंक है तो यहाँ पे जो है अपना यूपीआई को लिंक करके अकाउंट के साथ यहाँ पे मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, रिचार्ज कर सकते हैं, बहुत सारे का यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से Dakpay में रजिस्ट्रेशन किया जाता है और किस तरीके से किसी भी अकाउंट को लिंक करके यूपीआई से मनी ट्रांसफ़र किया जाता है, और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू कर देते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको लिखना है Dakpay, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हैं, UPI pay India post payment bank. तो यहाँ पे इसका जो है करीब अभी 100 के डाउनलोड है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर अबाउट this apps में जाएं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो है लॉन्चिंग डेट जो है रिलीज ऑन डेट 12 दिसंबर है और अपडेट आया है 11 दिसंबर को। तो चलिए इस एप्लीकेशन को हम जो है यहाँ पे इंस्टॉल कर लेते हैं। तो इंस्टॉल करने के बाद आप यहीं से ओपन कर सकते हैं फर्स्ट टाइम। तो जैसे ही आप ओपन करेंगे कुछ आपको परमिशन मांगा जाएगा, तो आप यहाँ पे अलाउ कर देंगे। चलिए इसको भी अलाउ कर देते हैं। तो आप इसे स्किप कर सकते हैं इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पे एक तीर का निशान दिया गया है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ अलाउ मांगा जा रहा है, तो अलाउ पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे वेरीफाई मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे आ, किया जा रहा है, आपको कुछ सेकेंड यहाँ पे वेट करना है। तो वेरिफिकेशन होने के बाद अगर आपका दो सिम है तो यहाँ पे सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। तो मेरे में जो है एक ही सिम है, इसीलिए यहाँ पे डायरेक्ट आ गया। तो यहाँ पे आपको प्रोफाइल डिटेल यहाँ पे आपको भरना होगा, फर्स्ट नेम, उसके बाद लास्ट नेम, उसके बाद आप अपना ईमेल आईडी देंगे, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ देंगे, उसके बाद मेल फीमेल आप देंगे, उसके बाद आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे है। तो यहाँ पे आपको पासकोड बनाना पड़ेगा। चलिए हम यहाँ पे बना लेते हैं, फिर से कंफर्मेशन के लिए दे देते हैं। उसके बाद टर्म एंड कंडीशन पे आप एक्सेप्ट कर देंगे। उसके बाद रजिस्टर पे आप क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही आप रजिस्टर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपका UPI आईडी यहाँ पे कुछ सजेस्टेड यहाँ पे हो रहे हैं। अगर आपको मन है तो यहाँ पे आप UPI आईडी इनमें से कोई भी एक सेलेक्ट कर सकते हैं।
UPI आईडी सेलेक्ट करते हैं, उसके बाद क्रिएट पे हम क्लिक कर देंगे। तो क्लिक करने के बाद देखिए UPI आईडी क्रिएट सक्सेसफुल हो चुका है। तो चलिए कंटिन्यू पे हम जो है क्लिक कर देंगे। तो कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए बहुत सारा आपको बैंक आ जाता है। आपका कौन सा बैंक है वो या आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे चलिए मेरा जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का है तो यहाँ पे हम सेलेक्ट कर देंगे। ये state bank of India saving account आ गया और आपका नाम भी यहाँ पे आ गया।
उसके बाद चलिए हम आपको होम पेज पे लेके चलते हैं। तो जैसे ही हम यहाँ पे होम पेज पे क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं
आपको नीचे में कुछ इस तरह का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलता है अकाउंट का। उसके बाद स्कैन और पे का यहाँ पे आप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ट्रांजैक्शन हिस्ट्री भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए मैं आपको कुछ ट्रांजैक्शन इसमें करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले अगर आपको किसी को भी पेमेंट करना है, मनी ट्रांसफ़र करना है, तो पे ट्रांसफ़र पे आप क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे अगर आप UPI आईडी से पेमेंट को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो यहाँ पे UPI आईडी आप यहाँ पे इंटर कर देंगे। अगर आप कॉन्टैक्ट के थ्रू पैसा को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। हम जो है account plus IFSC code के द्वारा जो है पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो यहाँ पे send to account plus IFSC पे आप क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। तो यहाँ पे आप अपना अकाउंट नंबर, उसके बाद फिर से कन्फर्मेशन के लिए अकाउंट नंबर यहाँ पे देंगे, उसके बाद आईएफएससी कोड देंगे। ये सब देने के बाद आप वेरीफाई पे क्लिक कर देंगे। तो क्लिक करने के बाद आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे अगर आप बेनिफिशरी को ऐड करना चाहते हैं, फिर कभी भी भेजना चाहते हैं, तो आपको चाहते हैं account number plus IFSC code दोबारा आपको डालना नहीं पड़े, तो यहाँ ऐड पे आप क्लिक कर देंगे। तो क्लिक करने के बाद आपके बाद आप यहाँ पे कितना पैसा को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं वो यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद रिमार्क में आप कुछ भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद अगर आप यहाँ से बैलेंस चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पे चेक बैलेंस पे आप क्लिक कर सकते हैं। अगर आपको पेमेंट ट्रांसफ़र करना है तो कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक बार कंफर्मेशन के लिए आप इस पेज को रीड कर लेंगे। उसके बाद कंफर्म बटन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपसे UPI पिन मांगा जाएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम UPI link करके bank account को यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको पिन बनाना पड़ेगा अपने एटीएम कार्ड की मदद से। अगर आप पहले से गूगल पे, फ़ोन पे यूज़ कर रहे हैं, उसमें आपका ऑलरेडी UPI पिन बना हुआ है, तो यहाँ पे आपको बनाने का कोई ज़रूरत नहीं है, वही पिन यहाँ पे काम कर जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पे पिन यहाँ पे दे देते हैं। यहाँ पे राइट वाले निशान पे क्लिक कर देंगे। तो क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा जो है पेमेंट यहाँ पे ट्रांसफ़र हो चुका है। तो ये आप देख सकते हैं, अगर किसी को शेयर करना चाहते हैं ये रिसिप्ट तो यहाँ से आप शेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पे व्हाट्सअप, फेसबुक पे आप शेयर कर सकते हैं। तो चलिए अगर आप होम पेज पे जाना चाहते हैं तो होम पेज यहाँ पे आप क्लिक करके उसके बाद यहाँ पे अगर आपको कलेक्ट करना है तो यहाँ पे आप कलेक्ट कर सकते हैं UPI आईडी के थ्रू, कॉन्टैक्ट के थ्रू। उसके बाद यहाँ पे और भी सारे ऑप्शन है। अगर आपको पेंडिंग कुछ अप्रूवल रह जाता है तो यहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते। उसके बाद यहाँ पे आपको थ्री लाइन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए मैनेज UPI आईडी आप कर सकते हैं। माई भीम UPI क्यूआर कोड यहाँ पे आपको मिल जाता है, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। उसके बाद तीसरा जो ऑप्शन है मैनेज अकाउंट आप कर सकते हैं। मैनेज बेनिफिशरी यहाँ पे
कर सकते हैं मैनेज। उसके बाद चेंज पासवर्ड कर सकते हैं। उसके बाद कंप्लेन स्टेटस यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आप डी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। उसके बाद फिंगरप्रिंट भी आप इसमें लगा सकते हैं। तो चलिए मैं आपको लगा के दिखाता हूँ फिंगरप्रिंट। तो यहाँ पे एनेबल करेंगे फिंगरप्रिंट, उसके बाद ओके पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे अगर आपका फिंगरप्रिंट फ़ोन है, सपोर्ट करता है, तो सेंसर पे आप उंगली फिंगर को सटाएंगे तो यहाँ पे देखिए फिंगरप्रिंट आपका लग चुका है। उसके उसके बाद लॉग आउट पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप फिंगर से ही लॉगिन कर सकते हैं, पासकोड की कोई ज़रूरत नहीं है, जो कि आप स्क्रीन पे यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये देखिए होम पेज पे आ जाएंगे। फिंगर से लॉगिन करने के बाद यहाँ पे ट्रांजैक्शन हिस्ट्री पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए मैं अभी जो हूँ अभी आपके सामने में पेमेंट ट्रांसफ़र करके दिखाया। यहाँ पे आपको जो है ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में मिल जाएगा। यहाँ पे आप ट्रांजैक्शन हिस्ट्री भी देख सकते हैं, ट्रांजैक्शन हिस्ट्री पे क्लिक करके। उसके बाद यहाँ पे होम पेज पे आते हैं। उसके बाद यहाँ पे डिफ़ॉल्ट अकाउंट पे अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे और भी अकाउंट यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके आप यहाँ पे लिंक कर सकते हैं यूपीआई आईडी के साथ। तो यहाँ पे अगर आप चेंज UPI पिन करना चाहते हैं तो यहाँ पे थ्री डॉट यहाँ पे दिखा हुआ है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे इस जगह। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं change UPI pin, reset UPI pin. तो यहाँ पे आपको जो है रीसेट अगर आपको फिर से दोबारा बनाना है तो यहाँ पे रीसेट UPI पिन पे आप क्लिक करके जो है बना सकते हैं, जो कि आप जो है एटीएम कार्ड की यहाँ पे डिटेल यहाँ पर दे के जो है आप रीसेट कर सकते हैं। अगर आपको चेंज करना है फिर से थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, चेंज UPI पिन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको सारा प्रोसेस बता दिया हूँ। अगर इस वीडियो में अगर कुछ छूट जाए तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इस चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी आप दबा दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहेगा। तो फिर मिलेंगे किसी एक और नए शानदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।